हमारे दादा दादी और माता पिता ने हमेशा हमारा साथ दिया, अब उनकी पेंशन के हक के लिए हमें आवाज उठानी है। आपका एक लाइक और सब्सक्राइब उनके समर्थन में बड़ा कदम होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमें एक मिलियन लाइक्स तक पहुंचाने में मदद करें। आइए हमारे बुजुर्गों का सहारा बने। सरकार ने दी दिवाली से पहले बोनस की सौगात, हर सरकारी कर्मचारियों को मिलेंगे छह हजार सात सौ चौहत्तर रुपये। सरकार ने दी दिवाली से पहले बोनस की सौगात, हर सरकारी कर्मचारियों को मिलेंगे छह हजार सात सौ चौहत्तर रुपये। हर सरकारी कर्मचारियों को दीपावली बोनस देने का फैसला किया गया है। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने राज्य कर्मचारियों को दीपावली पर बोनस के मंजूरी कर दी है। राजस्थान सरकार के छह लाख कर्मचारियों को इसका लाभ दिया जाएगा। सरकार ने दी दिवाली से पहले बोनस की सौगात, हर सरकारी कर्मचारियों को मिलेंगे छह हजार सात सौ चौहत्तर रुपये। आप सभी को बता दें कि राज्य सेवा के अफसर को छोड़कर ग्रेड पर 4800 अथवा पे लेवल एल बारह तक के सरकारी कर्मचारी बोनस के अधीन आएंगे। इसके अतिरिक्त पंचायत समिति और जिला परिषद के कर्मचारियों को भी दीपावली का बोनस दिया जाएगा। आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि हाल ही में राजस्थान सरकार मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने राज्य के कर्मचारियों को दीपावली पर बोनस देने की मंजूरी की है। प्रत्येक कर्मचारी को कम से कम छह हजार सात सौ चौहत्तर रुपये बोनस के रूप में दिया जाएगा। गवर्नमेंट एम्प्लॉय दिवाली बोनस, जिसमें 75% पैसा नगद और 25% कर्मचारियों को सामान्य प्रावधान निधि जीपीएफ खाते में जमा की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजस्थान सरकार की तरफ से दीपावली से पहले सरकारी कर्मचारियों को दीपावली बोनस दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री की मंजूरी देने के बाद वित्त विभाग से आर्डर को फॉलो किया जा रहा है। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल ने कर्मचारियों को दीपावली बोनस देने का घोषणा कर दिया है और इस घोषणा से लगभग राजस्थान के 6 लाख कर्मचारियों को लाभ दिया जाएगा और वहीं प्रत्येक कर्मचारी को कम से कम 6,774 बोनस के रूप में प्रदान किया जाएगा। राजस्थान एम्प्लॉई इस बोनस को लेकर राजस्थान राज्य सरकार पर कम से कम 500 करोड़ रुपए का वित्तीय भार आएगा।
पंचायत समिति और जिला परिषद के कर्मचारियों को भी दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 31 दिन के महीने के आधार पर की गई है। राज्य सेवा के अधिकारियों को छोड़कर सभी राज्य कर्मचारी जो कि सिविल सेवा नियम 2017 के पे मैट्रिक्स के पे लेवल एल बारह या ग्रेड पे 4800 एवं उससे कम में वेतन ले रहे, उनके लिए वर्ष 2023 से 24 के लिए तो दर्द बोनस स्वीकार किया गया है। अनुमोदित पत्रावली के मुताबिक हर एक सरकारी कर्मचारियों को अधिकतम कर सात हजार सात सौ चौहत्तर रुपये बोनस के रूप में प्रदान किए जाएंगे। सरकार ने दी दिवाली से पहले बोनस की सौगात और इसमें 75% पैसा कर्मचारियों को नगद दी जाएगी और 25% सरकारी कर्मचारियों को खाते में डाले जाएंगे। जानकारी के लिए राजस्थान सरकार हर साल दीपावली पर सरकारी कर्मचारियों के लिए बोनस जारी करती है। वहीं सरकारी कर्मचारी बोनस का बेसब्री से इंतजार रहता है। इस साल राजस्थान सरकार ने कम से कम दीपावली से 18 दिन पहले बोनस का घोषणा करके सरकारी कर्मचारियों को खुश कर दिया है, क्योंकि जैसे ही सरकार की तरफ से बोनस को लेकर ऐलान किया गया है, सरकारी कर्मचारियों में खुशी की लहर आ गई, जिससे कि हर सरकारी कर्मचारी मुख्यमंत्री भजनलाल का आभार है। EPFO good news before Diwali, 6 crore कर्मचारियों को मिलेगा खाते में gift. EPFO good news before Diwali कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के सभी सदस्यों के लिए कर्मचारी जमा लिंक्ड बीमा योजना ईडीएलआई योजना के तहत बढ़े हुए बीमा लाभों के विस्तार की घोषणा की। EPFO ईडीएलआई योजना 2024 कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के खाताधारकों और कर्मचारियों के लिए खुशखबरी है। केंद्र की मोदी सरकार ने दिवाली से पहले EPFO employees provident fund organisation के 6 करोड़ सदस्यों को बड़ा तोहफा दिया है। केंद्र सरकार ने कर्मचारी जमा लिंक्ड बीमा यानी ईडीएलआई योजना की पिछली तारीख 28 अप्रैल 2024 से बढ़ाने का फैसला किया है। दरअसल केंद्रीय श्रम मंत्री मनसुख मंडाविया ने कर्मचारी जमा लिंक्ड बीमा ईडीएलआई योजना के तहत सेवानिवृत्ति निधि निकाय EPFO के सभी सदस्यों को बढ़े हुए बीमा लाभों का विस्तार करने का फैसला किया है। EPFO EPFO के सभी सदस्यों को कर्मचारी जमा लिंक्ड बीमा योजना के तहत सेवानिवृत्ति निधि का लाभ दिया जाएगा। इससे 6 करोड़ से अधिक EPFO सदस्यों को 7 लाख रुपए तक की जीवन बीमा सुरक्षा सुनिश्चित होगी। क्या है ईडीएलआई योजना? Employees provident fund organisation.
ईडीएलआई योजना की शुरुआत वर्ष 1976 में की गई थी। इसका उद्देश्य कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के सदस्यों को बीमा लाभ प्रदान करना है, ताकि जब भी किसी EPFO सदस्य की मृत्यु हो जाए तो उसके परिवार के सदस्यों को वित्तीय समस्याओं का सामना न करना पड़े। हर सदस्य के परिवार को वित्तीय मदद प्रदान की जा सके। कैसे मिलेगा योजना का लाभ? EmployeesPensionScheme. ईडीएलआई योजना के नियमों के अनुसार अप्रैल 2021 तक कर्मचारियों की मृत्यु होने पर उनके कानूनी उत्तराधिकारियों को अधिकतम 6 लाख रुपए का लाभ दिया जाता था, जिसके बाद ईडीएलआई योजना के लिए अधिसूचना जारी करके कानूनी उत्तराधिकारियों को मिलने वाले न्यूनतम और अधिकतम लाभ को तीन साल के लिए बढ़ाकर 27 अप्रैल 2024 कर दिया गया, जिसमें न्यूनतम लाभ 2.5 लाख और अधिकतम लाभ 7 लाख रुपए कर दिया गया। किसी प्रतिष्ठान में 12 महीने की निरंतर सेवा की शर्त में भी ढील दी गई, ताकि उस अवधि के दौरान नौकरी बदलने वाले कर्मचारी भी इसके अंतर्गत आ सकें। अब हाल ही में जारी अधिसूचना के अनुसार कर्मचारियों को 7 लाख रुपए के जीवन बीमा का लाभ दिया जाएगा। यह नियम 28 अप्रैल 2024 से लागू होगा। EPFO की प्रमुख योजनाएं। एक, कर्मचारी भविष्य निधि योजना, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड। यह EPFO, employees provident fund organisation की सबसे प्रमुख योजना है, जिसके तहत कर्मचारी और नियोक्ता दोनों अपने वेतन का एक निश्चित प्रतिशत भविष्य निधि में जमा करते हैं। कर्मचारी के वेतन का 12% और नियोक्ता के वेतन का 12% भविष्य निधि में जाता है। इसमें से 8.33% पेंशन योजना, EmployeesPensionScheme और बाकी भविष्य निधि में जमा होता है। यह एक प्रकार की बचत योजना है, जिसमें जमा राशि कर्मचारी के रिटायरमेंट के बाद या नौकरी छोड़ने पर दी जाती है। दो, कर्मचारी पेंशन योजना, EmployeesPensionScheme. EPFO EPFO की यह योजना कर्मचारियों को पेंशन देने के उद्देश्य से बनाई गई है। यह प्रबंधन द्वारा दिए जाने वाले अंशदान का एक हिस्सा है। इस योजना के तहत कर्मचारी को रिटायरमेंट के बाद नियमित मासिक पेंशन दी जाती है। इस योजना का लाभ उठाने के लिए कर्मचारी का कम से कम 10 साल तक नौकरी करना जरूरी है।